Back to our YouTube channel online earning mdm. Friends, अगर आपका भी forex trading के ऊपर अकाउंट है एंड आपको ये आइडिया नहीं है कि आपका जो अकाउंट है उसमें जितना बैलेंस है उसके ऊपर प्रॉपर या सेफ lot size क्या रहेगा, जिससे आप डेली बेसिस के ऊपर एक अच्छा प्रॉफिट भी निकाल पाओगे एंड आपका कैपिटल कभी भी लॉस नहीं होगा। अगर आपका भी ये डाउट है या आपको प्रॉपर आइडिया नहीं कितना lot होना चाहिए एंड कितना lot हमें यूज़ करना चाहिए एक सेफ Trading के लिए, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, चाहे आपका अकाउंट हंड्रेड का है या पाँच सौ डॉलर का है या एक हज़ार का है, पाँच हज़ार का है, दस हज़ार का है, जो भी आपका कैपिटल है, ये सब डाउट आपके क्लियर हो गए कि आपको कितना lot यूज़ करना है अपने अकाउंट के ऊपर। उससे पहले अगर आप गोल्ड के अंदर ट्रेड करते हो तो आप हमारे वीआईपी ग्रुप के अंदर फ्री में ज्वाइन हो सकते हो, जहां पे हम आपको डेली फ्री सिग्नल प्रोवाइड करेंगे। कैसे, हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर अपने ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहां पे ज्वाइन होके आप व्हाट्सएप में ज्वाइन करो या टेलीग्राम में ज्वाइन करो, वहां से हमसे कांटेक्ट करो, हम आपको अपने फ्री वीआईपी ग्रुप के अंदर ज्वाइन कर देंगे, जहां पे आप डेली का हंड्रेड पिप से लेके डेढ़ सौ या दो सौ पिप का प्रॉफिट बुक करोगे हमारे ट्रेड्स के ऊपर, वो भी बहुत ईजिली एंड फ्री में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि मिनिमम मैक्सिमम लोगों का जो फॉरेक्स के अंदर है, जो नए नए हैं, उनका अकाउंट का होता है हंड्रेड डॉलर। तो देखिए तीन चार चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपका अकाउंट हंड्रेड डॉलर का है तो बहुत से लोग इस पर जीरो पॉइंट जीरो फाइव का lot लगाते हैं, बहुत से लोग जीरो पॉइंट जीरो टेन का lot लगाते हैं। तो आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि जो आपका हंड्रेड डॉलर का अकाउंट है, सबसे पहले तो इसमें आपको जीरो पॉइंट जीरो वन का lot यूज़ करना है एंड आपको कितना प्रॉफिट निकालना है इसके ऊपर। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप दिन का चाहते हो कि आप टेन डॉलर निकालो, यानी दस परसेंट, आपको लग रहा है कि मैं दस परसेंट निकाल सकता हूँ, हंड्रेड पिप उसके लिए आपको कैच करना है मार्केट के अंदर। आपको जीरो पॉइंट जीरो वन का अगर आप lot लेते हो, आप हंड्रेड पिप कैच करते हो, that means कि आप दस डॉलर बुक करोगे अपने कैपिटल का टेन परसेंट। तो दो वीक के अंदर आप इस तरह से अपना कैपिटल मतलब पूरा हंड्रेड परसेंट उसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अब अगर आप एक सौ पचास पिप बुक करते हो that means पंद्रह डॉलर, दो सौ पिप बुक करते हो that means के बीस डॉलर, इसी ये एक lot size zero point zero one. अब इसमें कितना एसएल होना चाहिए, देखिए अगर आप हंड्रेड पिप का लिए यहाँ पे टारगेट दे रहे हो तो आपका जो एसएल है वो चालीस से पचास पिप के बीच में होना चाहिए। उससे कम रखोगे तो उसमें आपका एसएल मैक्सिमम टाइम जाएगा, क्योंकि फॉरेक्स के अंदर मूवमेंट रहता है, तो वो या तो आपको बहुत कम टाइम पे वो एंट्री लेनी, अगर आप मैक्स ज़्यादा एंट्री ले रहे हो, हाँ ये आपको सेफ एंट्री हमारे ग्रुप में मिल जाएगी, जहाँ पे हम आपको एक या दो एंट्री देते हैं एंड वहाँ पे आपका एसएल बहुत कम होता है लेकिन टारगेट बड़ा होता है। तो पहला जिसका भी अकाउंट एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपका अकाउंट कम से कम हंड्रेड डॉलर का होना चाहिए अगर आप फॉरेक्स के अंदर ट्रेड करते हो। इससे कम का कैपिटल आप लाते हो तो अब ये मानकर चलो कि आपका वो लॉस हो ही जाएगा, जितना मेरा एक्सपीरियंस है। उसके बाद दो सौ के लिए आपको सेम जीरो पॉइंट जीरो टू, तीन सौ के लिए भी आपको सेम जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ये सेफ lot size है। जीरो पॉइंट जीरो फोर पाँच चार सौ के लिए अगर आपका पाँच सौ है तो आप जीरो पॉइंट जीरो पाँच से लेके जीरो पॉइंट जीरो सेवन तक, बट स्टार्टिंग आप पाँच से करोगे। अगर आपको ल-, कहीं लग रहा है कि परफेक्ट ट्रेड बन रहा है तो आप जीरो पॉइंट जीरो सेवन तक जा सकते हो, वो भी आपको तीन ट्रेड के अंदर डिवाइड करना है।
आप जाके मेरी वीडियो देख सकते हो कि कैसे मैं एक ट्रेड जो मेरे को लेना होता है उसको मैं तीन लॉट्स में डिवाइड करता हूँ। अगर मेरे को जीरो पॉइंट जीरो सेवन का लॉट लेना है, ये एक मेरी स्ट्रेटजी है जिसके अंदर मैं हमेशा प्रॉफिट करता हूँ एंड मेरा जो कैपिटल है वो सेफ रहता है। मेरा लॉस की इसमें जो है बिल्कुल लॉस नहीं हो सकता मेरा, क्योंकि जब मेरा ट्रेड एक बार प्रॉफिट में आएगा उसके बाद लॉस होने का वहाँ पे चांस जीरो है, लेकिन प्रॉफिट मैं इसमें कर लेता हूँ। उसके बाद अगर आपका अकाउंट एक हज़ार का है तो आपको ज़ीरो पॉइंट टेन से लेके ज़ीरो पॉइंट बारह तक आप जाओगे तो वही आपका टारगेट होना चाहिए कि हंड्रेड पिप अगर आप दिन का बुक करते हो, जो कि एक ईजी यहाँ पे आप कर सकते हो। अगर हमारे वीआईपी ग्रुप के अंदर आप होंगे तो वहाँ पे आप ईजिली हंड्रेड, डेढ़ सौ, दो सौ का प्रॉफिट बुक करोगे, जिसके अंदर आप अपने कैपिटल का टेन परसेंट प्रॉफिट बुक कर सकते हो अगर आप ये वाला लॉट यूज़ करोगे। अगर आपका अकाउंट पचास पाँच हज़ार का है तो यहाँ पे मैंने कम कर दिया एज कंपेयर टू एक हज़ार का। अगर हम देखो तो यहाँ पे मैंने जीरो पॉइंट टेन बोला, लेकिन यहाँ पे मैंने फोर्टी क्यों बोला है एंड फोर्टी से पचास। देखिए एक चीज़ ध्यान रखो, जितना आपका कैपिटल बड़ा होगा उतना आपका प्रॉफिट भी बड़ा होगा। तो उसमें आपको एक और चीज़ ये करनी है कि फिर आपको अपने अकाउंट को और सेफ ले जाना है, क्योंकि आपका कैपिटल और बड़ा है। अगर मान लो आपका हंड्रेड डॉलर का अकाउंट है, आप जीरो पॉइंट जीरो वन लेते हो, इस हिसाब से आपको यहाँ पे भी पाँच हज़ार के ऊपर जीरो पॉइंट पचास स्टार्ट करना चाहिए, लेकिन नहीं, क्योंकि जितना बड़ा आपका कैपिटल आपको हर, अगर आपका एक करोड़ का कैपिटल है तो क्या आप एक करोड़ के ऊपर दिन का दस परसेंट निकालना चाहोगे? नहीं। एक करोड़ का अगर आप दो परसेंट भी निकालोगे वो भी बहुत बड़ा अमाउंट है। तो आपको जितना बड़ा कैपिटल होता जाएगा आपको उतना lot size कम करना है, क्योंकि आप उतना सेफली प्रॉफिट बुक करोगे और वो जो उसका वो पाँच परसेंट भी होगा वो बहुत बड़ा होगा। तो इसलिए आपको जीरो पॉइंट फोर्टी या जीरो पॉइंट थर्टी, अगर आपका एक्सपीरियंस उतना नहीं है तो आप थर्टी पे ही जाओगे, थर्टी से पचास तक मैक्सिमम जाओगे इसमें। अगर आपका दस हज़ार का है तो आप जीरो पॉइंट एट्टी से लेके जीरो पॉइंट नाइन्टी तक जा सकते हो। वो ये वो ट्रेडर जाएगा जिसका एक्सपीरियंस होगा यहाँ पे, जिसके अंदर रिस्क मैनेजमेंट जिसने सीखा होगा, जिसके अंदर पेशेंस होगा, वो इतना लॉट ले सकता है। अगर आप एक नए हो, आपने दस हज़ार का कैपिटल लाया है, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि जीरो पॉइंट पाँच से लेके जीरो पॉइंट दस के ऊपर मत जाना अगर आपका दस हज़ार का अकाउंट है। अगर आपका बीस हज़ार का अकाउंट है तो आप वन स्टैंडर्ड लॉट तक जा सकते हो, वो भी एक ही ट्रेड में एंट्री मत करना। हाँ, अगर आपका अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो आप फिर आराम से एक स्टैंडर्ड लॉट ले सकते हो। तो ये आगे आगे अगर आपका तीस का है तो फिर आपका इस तरह से आगे उसमें ऐड करते रहोगे, बट मेक श्योर करोगे कि जितना आपका Account Size बड़ा होगा आपका लॉट उतना आगे कम होना चाहिए। मतलब as compare to this zero point zero one अगर हंड्रेड है तो दस हज़ार का कर दोगे तो फिर उस हिसाब से एक स्टैंडर्ड लॉट बनता है, लेकिन वो आपका कम होना चाहिए, क्योंकि जितना कैपिटल बढ़ रहा है तो उसका जो पाँच परसेंट या दस परसेंट भी है वो बहुत होता है। फिर तो उसमें क्या करना है आपको, आपको उसमें और सेफ जाने का ट्राई करना है। बाकी अगर आपको हमारे वीआईपी ग्रुप में ज्वाइन होना है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहाँ पे ज्वाइन करो एंड डेली आपको हमारा एनालिसिस मिल जाएगा हमारे चैनल के ऊपर। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर कर देना, नोटिफिकेशन ऑफ ऑन कर देना एंड कोई भी डाउट रहेगा तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ के मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हो। Thank you friend.